आज केसीआर की और बीजेपी की लड़ाई सांप और मुंगूस की तरह हो गई और केसीआर ये चार परसेंट के RESERVATION में सीरियस नहीं है और चार परसेंट का RESERVATION जिस दिन भी सुप्रीम कोर्ट में स्ट्राइक ऑफ हो जाएगा उस दिन तमाम मुसलमानों को फिर से भड़काएंगे अपनी दुकान चलाने के लिए, अपनी सियासी चूल्हे पे रोटियां पकाने के लिए फिर से एक टाइम मुसलमान को टारगेट बनाएंगे। जो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाया हूं इसका मेन एजेंडा है मुस्लिम फोर परसेंट RESERVATION। थोड़ा मैं इतिहास में जाऊंगा। 2007 में राजशेखर रेड्डी साहब और हमारे एक्स मिनिस्टर शब्बीर अली साहब की जद्दोजहद से चार परसेंट मुस्लिम RESERVATION एजुकेशन में और नौकरियों में हमारे को मिला था। उसके बाद 2010 में ये RESERVATION का केस सुप्रीम कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पे चले गया और ये महीने में या नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में ये RESERVATION का केस जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पे है ये आने वाला है। और हमारी इत्तला ये है और मेरा फीडबैक ये है कि ये चार परसेंट RESERVATION जो मुसलमानों को मिल रहा ये स्ट्राइक ऑफ हो जाने वाला है, नल एंड वॉइड हो जाने वाला है। और आज आपको बुलाने का मतलब ये था कि मैं जो हाल हकीकत आज बयान कर रहा हूं, ये जो गवर्नमेंट है केसीआर की और उनके साथ जो अलायंस में फ्रेंडली पार्टी एमआईएम है, वो लोग ये मामले को सीरियस लेने का है। सुप्रीम कोर्ट में जब तक आप प्रॉपर होमवर्क नहीं करें, प्रॉपर प्रॉपर स्टैटिस्टिक्स आप प्रोड्यूस नहीं करें, और सुप्रीम कोर्ट में आपको बताना बहुत जरूरी है कि एससी को RESERVATION मिल रहा पसमंदा है, एसटी को RESERVATION मिल रहा पसमंदा है, वो पैरामीटर्स में।
मुसलमान को जो बीसीई में आप रिजर्वेशन दे रहे हैं, मुसलमान भी पसमंदा है। एक उदाहरण के लिए फॉर एग्जांपल, अगर से 100 एससी है फैमिलीज, तो उसके अंदर आप बता रहे हैं 80 जने अनपढ़ है। एसटी 100 फैमिलीज है, आप बता रहे हैं 80 जने अनपढ़ है। मगर हाल हकीकत देखेंगे तो अगर से 100 मुसलमान फैमिलीज है, वहां पर भी 80 से बढ़ के अनपढ़ है, तो पसमंदा मुसलमान भी है। ये प्रूफ करने की बहुत जरूरत है। और आपकी इत्तला के लिए बता दूं, रिजर्वेशन सिर्फ सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड है तो मिलता। ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बोल रहा है, ये हमारा दस्तूर बोल रहा है। और अब ये 4% को प्रोटेक्ट करने का काम TELANGANA गवर्नमेंट का है। TELANGANA गवर्नमेंट के तरफ से जो बीसी कमीशन है वो लेटेस्ट डेटा प्रॉपरली प्रोड्यूस करना। मेरे पास है डेटा, मगर पुराना डेटा है, और वो डेटा में आपको क्या करना, करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास पुराना डेटा है, socio economy and educational condition of MUSLIMS, पुराना है। उसके अंदर उन्हें क्या पूछ रहा, आपको सुप्रीम कोर्ट क्या पूछेगा कि डेमोग्राफिक प्रोफाइल पूछेगा, फिर एजुकेशनल स्टेटस पूछेगा, फिर हेल्थ और लिविंग कंडीशंस पूछेगा, फिर इकोनॉमिक कंडीशंस पूछेगा, फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या है इनका, स्टेटस ऑफ वुमेन, औरता खवातीन का स्टेटस क्या है पूछेगा, गवर्नमेंट में कितने लोग एम्प्लॉयड है, प्राइवेट में कितने लोग एम्प्लॉयड है, क्या और दूसरे परेशानियां हैं, गवर्नमेंट क्या रिकमेंडेशन कर रहा, ये पूरे चीजें आपको प्रोड्यूस करना पड़ता। अगर से आप प्रॉपरली प्रोड्यूस करेंगे तो ये 4% बचेगा। फिर से मैं इतिहास में जाना चाहता हूं। हमारे मुख्यमंत्री साहब 12% रिजर्वेशन देते बोले मुसलमानों को, और बोले कि हर एक पार्टी मुसलमानों को वोट बैंक की तरह यूज करा, गुलगुला और हलवे की तरह यूज करा। मैं बहुत सीरियस हूं, मैं सोशल जस्टिस करूंगा, एससी एसटी बीसी आपको भी मैं उसी तरीके से देखूंगा, और आपकी जो जिंदगी पसमंदा है उसको मैं डेवलप करूंगा।
आज जो पार्टी उनके साथ है एमआईएम पार्टी, हर एक छोटे सर के इशू में ऑल इंडिया में आप नेशनल टेलीविजन पे दिखते, मगर जो मेन मसला है RESERVATION का, आज तक आप मुख्यमंत्री से नहीं पूछे। वक्फ बोर्ड का जुडिशरी पावर है, आज तक आप मुख्यमंत्री को नहीं पूछे। डबल बेडरूम का मामला है, मुख्यमंत्री से नहीं पूछे। नौकरियों का मसला है, मुख्यमंत्री से नहीं पूछे। माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन से लोन दिला के मैंने मुसलमान भाई बहन को डेवलप करता हूं बोला, आप वो नहीं पूछते। खवातीन को स्किल डेवलपमेंट कराता हूं बोले, पूछते नहीं आप। ऐसे कई मसले हैं, और सबसे अहम मसला है RESERVATION का। और अगर से आप लोग सीरियस नहीं लेंगे तो मैं आपको फ्यूचर बता दे रहा हूं, और वो तकलीफ से बता रहा हूं, और मैं नहीं चाहता ये होना, और मैं अल्लाह से दुआ भी करता हूं कि जो भी है 4% हमारा बचे। और टेक्निकल बात बोलता हूं मैं आपको, RESERVATION अगर से 50% से ऊपर हो गया तो फिर आपको RESERVATION नहीं मिल सकता। आज क्या है, ओबीसी को 25%, एससी को 15%, एसटी को 6% था और मुस्लिम 4 था। टोटल कितना हो गया सब? 50। आज केसीआर साहब क्या करे, एसटी जो 6% था, मुख्यमंत्री को मालूम ये 4% जाने वाला है, इसके लिए एसटी RESERVATION को 10% कर दिया। और मेरे इत्तला, मेरा इंफॉर्मेशन ये है, केसीआर और एमआईएम पार्टी जैसा 4% ये RESERVATION चले जाएगा, ये लोग बीजेपी को तोहमत लगाएंगे। और कभी भी ये लोग ED, CBI, income tax, election commission, supreme court पूरे यूनियन गवर्नमेंट के अंडर है, उनको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, उनको औजार की तरह यूज कर रहे हैं। ये कभी भी ये लोग बक रहे हैं। आज केसीआर की और बीजेपी की लड़ाई सांप और मुंगूस की तरह हो गई, और केसीआर ये 4% के RESERVATION में सीरियस नहीं है।
और चार परसेंट का रिजर्वेशन जिस दिन भी सुप्रीम कोर्ट में स्ट्राइक ऑफ हो जाएगा, उस दिन तमाम मुसलमानों को फिर से भड़काएंगे अपनी दुकान चलाने के लिए, अपनी सियासी चूल्हे पे रोटियां पकाने के लिए फिर से एक टाइम मुसलमान को टारगेट बनाएंगे। तो मैं मेरे मुसलमान भाई और बहनों से यह पूछता हूं, आप लोग बहुत मासूम हैं, आप बहकावा में बहुत जल्दी आ जाते। शादी मुबारक के अलावा, पेंशन के अलावा टीआरएस गवर्नमेंट आपको क्या दी? सो ये फ्यूचर जो होने वाला है मैं आज आपके सामने रख रहा हूं और मैं ये उम्मीद करता हूं मेरी आवाज हुकूमत सुनेंगी और उसको अमल करेंगी। अगर से अमल ना करी तो अवाम के दरबार में छोड़ देता हूं, अवाम की अदालत में छोड़ देता हूं और अवाम को ये बात बोलता हूं। सो रिजर्वेशंस के ताल्लुक से आज मेरा एजेंडा था।
जैसा कि आप बोले TELANGANA गवर्नमेंट वादा करे बारह <clears throat> RESERVATION के लिए, तो अब ये अगर कांग्रेस पार्टी आएगी तो इसमें करेंगे या नहीं?
देखिए, कांग्रेस पार्टी थी जो पहले पाँच परसेंट दे दी, वो पचास परसेंट के ऊपर हो रहा था, उसके बाद में फिर उसको अल्टरनेट करके चार परसेंट लाई। चार परसेंट जो रिजर्वेशन दी वो कौन दिया? कांग्रेस पार्टी दी ना। और आज भी कांग्रेस पार्टी डट के फाइट कर रही। आज भी शब्बीर अली उसके अंदर है केस के अंदर, और शब्बीर अली का केस हमारे सलमान खुर्शीद साहब केस लड़ रहे हैं। हम जितना भी प्रोटेक्ट करना है प्रोटेक्ट करेंगे, मगर गवर्नमेंट का काम है ना प्रोटेक्ट करना। सो हमारे पास जो भी डेटा है वो पुराना डेटा है, कल का डेटा है। अगर से आज का डेटा होना है तो वो सिर्फ बीसी कमीशन लाके रख सकता, वो गवर्नमेंट लाके रख सकती। तो हमारे को यह महसूस हो रहा जो रिजर्वेशन कांग्रेस दी वो रिजर्वेशन खतरे में है। और कांग्रेस पार्टी जब भी पावर में आएंगी रिजर्वेशन तो कंटिन्यू है, और रिजर्वेशन किस तरीके से बढ़ाएंगे हम बात बोलते। आपको हम एक बात स्ट्रेट अवे ये बात बोलेंगे कि जब बारह परसेंट मैं दूंगा मुसलमानों को बोले तो तमाम दानिश्वरों में एक फिरोज खान था जो पलट के बोला कि आप नहीं दे सकते बारह परसेंट। जब पचास परसेंट के ऊपर हो गया था, जब कांग्रेस पार्टी पांच परसेंट दी थी, उसको कुछ आगे नहीं बढ़ने दिए, तो हम चार पे चले गए, आप कैसा बारह पे जाते? तो जब केसीआर साहब आवाम के सामने, प्रेस के सामने आके ये बात बोले कि अब TELANGANA नया स्टेट बना, ये सबसे यंगेस्ट स्टेट है, ज्योग्राफी जो है, बाउंड्रीज जो है, वो पूरे चेंज हो चुके हैं और जो नेसेसिटी है, रिक्वायरमेंट है, वो चेंज हो गई और स्टेट को पावर है, स्टेट को स्पेशल पावर है कि ये रिक्वेस्ट डाल सकते और शेड्यूल नाइन में इसको एंट्री करवा सकते, जिस तरीके से तमिलनाडु में जयललिता करवाई, इसी तरीके का काम मैं कर दूंगा। तो जब भी हमारे को मालूम था और जब भी हम अपोज करें, मगर उसके बाद में as a young leader positive थे और हम बोले कि चलिए ऐसा हो जाएगा तो हमारे मुसलमान भाई बहन का फायदा हो जाएगा। तो हम उम्मीद भी करें और अल्लाह से दुआ भी करें। मगर आज क्या हो गया, केसीआर साहब जो वादे करे वो सेम नरेंद्र मोदी के वैसे जुमले हैं। तो वो नरेंद्र मोदी एक बड़ा चोर, इन्हों एक छोटे चोर। अरविंद का जो किस्सा है, आ, दोनों भी एक रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिशियंस है, डिसेंट पॉलिटिशियंस है और सबसे बड़ी बात एजुकेटेड पॉलिटिशियंस है। और कभी भी पॉलिटिक्स में आपका स्टैंडर्ड हाई रहना। और मैं कभी भी एक बात बोलता हूँ, एक आध टाइम पर्सनल हो गए तो बात अलग है, और पॉलिटिक्स में जब आप है इशू बेस्ड रहना। अगर से अरविंद कविता को कुछ बोला, कविता अरविंद को कुछ बोल रही और वो बात वायलेंस में टर्न हो रही, तो डेमोक्रेसी में और पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में आप याद रखिए वायलेंस को स्पेस नहीं है, कानून को कोई हाथ में ले लेना। और एक कहावत है, टू रॉन्ग्स एक राइट नहीं करता। और जो लॉ मेकर्स हैं वो लॉ ब्रेकर्स नहीं बनना, लॉ मेकर अपने स्टैंडर्ड सेट करना। तो आज कविता आके चैनल में बोलती अरविंद को चौरस्ते पे चप्पल निकाल के मारता हूं, और अरविंद के घर पे जाके धरना तक अच्छा था, मगर घर में आप नहीं घुसना ना। आप एक खवातीन है, आपके लोग घर में घुसे, वहां पे उनकी मां, वहां पे उनके काम करने वाले, आप किसके घर में कैसा घुसते? तो टोटली मैं यहां पे Arvind right, Kavitha right, Arvind wrong, Kavitha wrong, मैं नहीं बोल रहा हूं साहब, मगर मैं ये बात बोल रहा हूं, आप कविता इतना तैश में आने की क्या जरूरत है आपको? आप बोलते कांग्रेस पार्टी के चीफ मल्लिकार्जुन खड़गे से आपकी बात हुई, कोई बोलता मल्लिकार्जुन खड़गे आपसे कई को बात करेंगे?
और आप पलट के बोलते बीजेपी के लोग शिंदे जैसा महाराष्ट्र में करा वैसा TELANGANA में आप करो बोल के बीजेपी वाले मेरे को टच करे बोल के कविता बोलते। तो कविता कौन है? एक पॉलिटिशियन, एक लीडर, मुख्यमंत्री की बेटी। तो आपको बीजेपी वाले कौन टच करे, आप प्रेस को बुला के बोलिए, मेरे को राम बोला, श्याम बोला, लक्ष्मण बोला, अशोक बोला, आप नाम लीजिए, या कम से कम आप सिट डाले ना वो एमएलए को खरीदने के ऊपर, सिट कमेटी डाले, सिट के सामने बोलो कि आपको कौन बोले। और मेरे को सरप्राइज हो गया, कविता मुख्यमंत्री की बेटी, उसको बीजेपी वाले आके तुम शिंदे बनो बोल के क्यों बोलते हैं, क्या जरूरत है? सो, एक क्या हो गया, हकीकत में आपको बोल रहा हूं, इशू के ऊपर पॉलिटिक्स नहीं हो रही आजकल, इशू बेस्ड नहीं है मामला। पॉलिटिक्स का मतलब क्या है? गवर्नमेंट और अपोजिशन, इशू के ऊपर बात करना। तो जब बात पर्सनल हो जा रही, और प्रेस को भी मैं इसमें कसूरवार ठहराता हूं भाई, प्रेस वाले भी रियल इश्यूज के ऊपर कंसंट्रेट नहीं कर रहे, प्रेस वालों को भी टीआरपी की दीवानगी हो गई, और ये चिंदी चोर सब्जेक्ट है। कविता चप्पल मारता बोली, कविता के लोग वहां घुस जाना, कविता को इन्हें क्या बोलना उन्हें क्या बोलना। कविता क्रिमिनल केस बुक करा सकती थी, कविता डिफेमेशन सूट फाइल कर सकती थी, कविता जाके मुख्यमंत्री को बोल सकती थी, हजारों चीज कर सकते थे आप। तो ये आपका फ्रस्ट्रेशन है और ये पूरा ड्रामा चल रहा, जैसा बाहुबली पिक्चर। आज भी पब्लिक को भी बोल रहा हूं मैं, पब्लिक को भी ड्रामा का, ड्रामा की आदत हो गई भाई, पब्लिक को भी। बाहुबली पिक्चर, केजीएफ, ऐसी एक पिक्चर, मुनगोड़ इलेक्शन चला परसों तक, चिंदी चोर इलेक्शन, चोर इलेक्शन, टीआरएस 200 करोड़ पे लगा रही, बीजेपी 200 करोड़ लगा रही, 1000 करोड़ वेलफेयर स्कीम चल रही, 84 टीआरएस के एमएलए, 15 टीआरएस के मिनिस्टर, शर्म आई मेरे को देख के, चिकन मटन बांट रही, शराब के बोतला बांट रही। अरे मर्दों को शराब पीते हुए देखा था साहब, औरतें शराब पी रही। वाह रे वाह केसीआर, क्या बंगारू TELANGANA, क्या सोने का TELANGANA बना रहे साहब तुम, वाह रे वाह।
तो ये पूरा पिक्चर चल रहा, प्रेस को आदत हो गई, पब्लिक को आदत हो गई, मुनुगोडु मूवी। उसके बाद आया वो मोइनाबाद, बीजेपी कहते आके ये बैगन के बाल के एमएलए को खरीदना। अरे अरे वो तीन जने जो आए उनकी हैसियत है खरीदने की, पकड़ना था कम से कम पंद्रह बीस पच्चीस तीस करोड़ के साथ पकड़ना था। आप बोल रहे हैं हम आपको खरीद रहे हैं, कैसा सिंपल लॉजिक। कोई आके मेरे को बोलता सर्कल इंस्पेक्टर या एमआरओ पैसे पूछ रहा, तो मैं बोलता हूँ पांच सौ रुपए ले जाते, नोटों को लाल कर देते और आते कि रेड हैंडेड पकड़ लिए, रेड हैंडेड पकड़ लिए। मामूल एमएलए, मामूल एमआरओ सर्कल इंस्पेक्टर को पकड़ाने के लिए अपन लाल कर देते, इन लोगों ने पकड़ते आप। तो ये अब मोइनाबाद बीजेपी वाले टीआरएस वालों को खरीद रहे। भाई हकीकत क्या है, बीजेपी के पास इतनी काली दौलत है तो इतनी काली दौलत केसीआर के पास भी है। केसीआर हमारे बारह एमएलए को नहीं खरीदा, आज मेरे एमएलए खरीद रहा बोल के रो रहा। तो ये पूरा पिक्चर चल रहा। उसके बाद लेटेस्ट पिक्चर क्या है, कविता पिक्चर। अब कल परसों में किसका पिक्चर चल रहा होता, अरविंद पिक्चर। तो रियल इश्यूज गवर्नमेंट को इंटरेस्ट नहीं है ना पब्लिक को इंटरेस्ट है। पब्लिक भी पांच हजार दस हजार रुपए ले लेकर ओटा डाल रही, पब्लिक भी चिकन मटन शराब के पीछे पड़ गई। मैं पब्लिक से गुजारिश कर रहा हूं, तेरा पैसा है ले ले, पीने वाला पी ले, खाने वाला खा ले, बाइक भी ले ले, कंप्यूटर भी ले ले, लैपटॉप भी ले ले, कार भी ले ले, तेरे बच्चे के शादी के भी पैसे ले ले, तेरे बच्चे के इंजीनियरिंग के भी पैसे ले ले, लुंगी धोती कुर्ता तो छोटा हो गया ले लो, मगर जो तुम्हारे लिए काम करते हैं उनको वोट डालो मेरे भाई। जागो, मेहरबानी करके जागो।
आपकी एक बीच में कॉल रिकॉर्ड
चला गुड। सुनिए आप,
जी
फिरोज खान बहुत हॉट है, टीआरएस भी बुलाती, बीजेपी भी बुलाती, वाईएसआर शर्मिला भी बुलाती, बीएसपी का प्रवीण कुमार भी बुलाता, एमआईएम भी बुलाती, मगर दिल लगा हुआ है ना कांग्रेस से, मोहब्बत में।
जी तो आपको ऑफर करे
नहीं नहीं सुनिए मेरी बात, ऑफर करते रहते मेरे को, ऑफर करते रहते, पूरे करते रहते।
जी जी।
मैं क्या बोला आपको इंग्लिश में, हॉट हूं ना बोला, लेटेस्ट डायलॉग है ना अल्लू अर्जुन का, राइट। मैं फ्लावर नहीं हूं, मैं फायर हूं, ऐसा हॉट हूं, सब बुलाते, मगर मेरा दिल यहां अटका हुआ है बस।